हेलो एवरीवन वेलकम टू ओल इन डेली करेंट अफेर एमसी क्यूस आज तारीख है 16 सेप्टेंबर 2020 तो आज देख लेते कौन-कौन से इंपॉर्टेंट कुश्चन दे आज कुश्चन की और बढ़ने से पहले हैं हमारे कुछ पेड कोर्सें से जिने आप ले सकते हैं एरली प्लान जो है 499 रूपीज का है मंतली जो है 99 रूपीज का है और जो एंसियाटी का प्लान है वो 299 रूपीज का है अगर आप एरली प्लान लेते हैं तो आप इसे अभी 399 रूपीज में अवेल कर पाएंगे तिल 28 सक्टेंबर आपको करना क्या है 399 रूपीज आपको Google पे या फोन पे करना रिस्पेक्टिव नंबर पे उसके बाद screenshot को share करना WhatsApp पे जैसे आप screenshot को share करते हैं भी यह सरी facilities को avail कर पाएंगे और साथ में जो भी आप लोग current डिस्कस करने जा रहे हैं उसके PDF note को भी avail कर पाएंगे तो चलिए बढ़ते हैं आगे जो हमारा पहला question है वो Singapore Convention on Mediation के बारे में है तो आए statements को ध्यान से देख लेते हैं पहला statement यह कहता है कि जितने भी corporate dispute है जो कि Mediator Settlement के थूँ सेटल किये गए है उनको यह बहतर तरीके से enforce करेगा हमारा जो दूसरा statement वो यह कहता है कि यह जो convention उसको United Nation convention भी कहा जाता है या जाना जाता है जो मारा तीसरा statement वो यह कहता है कि India जो है वो अभी इस convention का signatory नहीं है तो बताएए कौन-कौन से statement correct है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ पहला statement बिल्कुल correct है, दूसरा बिल्कुल correct है, लेकिन तीसा जो है वो incorrect है, तो option A जो ता वो correct हो जाता है, आए जान लेते हैं इसके बारे में, देखें हाल में ही न, एक settlement agreement जो फोर्स में आया है, वो settlement agreement का नाम क्या है, United Nation Convention और International Settlement agreement agreements, ये agreement जो फोर्स में आया है, और ये जो agreement वो result किसका है, mediation का ही result है, ठीक है, Singapore Convention on Mediation की बात करें, तो ये जो convention है न, वो provide करता है एक बहतर effective वे को, जिससे कि जितने भी mediated seltrelements है न, corporate disputes के, उनको बहतर तरीके से enforce किया जा सके, तो इसलिए जो पहला statement था, वो बिल्कुल correct थ देखे, UNGA ने इसको adopt किया है, इस convention को कब, 28 December 2018 को, ठीक है, और फिसको adopt करने के बाद, इसको signature के लिए open कर लिया गया था, जो और भी member countries जिसमें join करना चाहती है, वो join कर सकती है, ये कब हुआ था, 7th August 2019 को, Singapore में, further information को देख लेते हैं, इस convention के बारे में, देखे, जो Singapore Convention on Mediation है इसको United Nation Convention के नाम से भी जाना जाता है, इसे जो दूसरा statement था, वो भी बिल्कुल correct था, और इंडिया जो है, इस convention का signatory है, इसे जो तीसरा statement था, वो incorrect था, तो ये सारी information थी, इस convention के बारे में, चलिए बढ़ते आगे, जो हमारा दूसरा question हो, वो Parliament sessions के बारे में है, तो आए statements क को ध्यान से देख लेते हैं, परला statement ये कहता है कि जो Parliament है, उसको साल में कम से कम दो बार एकठा होना जरूरी है, हमारा जो दूसरा statement है, वो ये कहता है, जो research है, वो propagation of house और reassembly of new session के बीच का period है, तो बताए कौन कौन से statement correct है, तो मैं आपको बता जाता हूं, दोनों के दोन के लिए COVID-19 के pandemic के वज़े से, इसलिए ये news में था, देखे, further information क्या है, जो President of India होता है, उसके पास ये power होती है, कि वो time to time Parliament के session को summon करे, और जो maximum gap हो सकता है, पारलेमेंट की meeting के बीच में, वो 6 महीने से जादा नहीं हो सकता है, एक साल में, इसलिए जो पहला statement था, वो बिल Assembly of new session के बीच का होता है, इसलिए दूसरा statement था, वो भी बिल्कुल correct था, तो ये सारी information थी, sessions के बारे में, पारलेमेंट के चलिए बढ़ते आगे, जो हमारा third question है, वो Indian brain templates के बारे में है, तो ये statements को ध्यान से देख लेते हैं, पहला statement ये कहता है, कि ये जो brain templates है, वो इक तरह information करता है, हमारा second statement है, वो ये कहता है, ये जो template से वो develop किये गए है, National Institute of Mental Health and Neuroscience के दोरा, तो बताए कौन कौन से statement correct है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दोनों के दोनों statement बिल्कुल correct है, तो option C जो होता है, वो correct हो जाता है, आए जान लेते हैं इसके बारे में, देख develop किया है, ये कि brain template होता क्या है, इसमें होता क्या है, कि एक तरह का gross representation है, जिसमें बहुत सारी brain images को एक साथ रखा जाता है, और ये समझा जाता है कि brain कैसे function करता है, disease condition में, इसलिए जो पहला statement था, वो बिल्कुल correct था, further information को देख लेते हैं, देखें जो इस institute की neuroscientist है न, उन और brain scans की study के बाद क्या हुआ है, five set को form किया गया, five set को बनाए गया है, Indian brain templates के और brain atlas के, ठीक है, जिसे कि further information हो सके brain की functionality के लिए, तो ये सारी information थी इस tablets के बारे में चली बढ़ते आगे, जो हमारा fourth question उसमें कुछ statements दी गही है, तो आज इस statements को ध्यान से देख लेते हैं, पह दूसरा statement वो ये कहता है, जो wholesale price based inflation होता है, उसको measure किया जाता है, wholesale price index के द्वारा, तो बताए कौन कौन से statement correct है, तो मैं आपको बता देना चाता हूँ, दोनों के दोनों statement बिल्कुल correct है, तो option C correct हो जाता है, आए जान लेते हैं, इसके बारे में, देखिए हाल में na inflation के data को release क किया गया है, for August 2020 के लिए, तो इसलिए ये news में था, ठीक है, further information को देख लेते हैं, देखिए, जो retail inflation होता है, उसको measure किया जाता है, consumer price index के इंतरकत, देखिए, इसमें क्या होता है, इस price index के इंतरकत किया, जो price का change होता है, वो measure किया जाता है, retail level पे, ठीक है, और ये जो data हो release किया जाता है, किसके दोरा, NSO के दोरा, wholesale price index की बात कर ले, तो देखिए, जो wholesale price index है, इसमें जो price है, वो measure किया जाता है, wholesale level पे, और इसको publish किया जाता है, office of economic advisor, ministry of commerce and industry के दोरा, तो ये सारी information थी, inflation के बारे में, चली बढ़ते आगे, हमारा जो fifth question है, वो support to startup ecosystem के बारे में है, हाल में इसका second edition release किया गया है, हमें ये बताना है, ये किसके दोरा release किया गया है, तो आए options को देख लेते हैं, नीति आयो के दोरा, department for promotion of industry and internal trade के दोरा, department of investment and public asset management के दोरा, या startup council of India के दोरा, तो मैं आपको बता दोने चलतो है, जो इसका correct option है, वो B है, department for promotion of industry and internal trade के दोरा, तो हाल में इना startup ecosystem के second edition को launch किया गया था, इसलिए इन्यूज में था, देखिए जो, ये जो सब कुछ होता है, ranking of states को जो होता है, startup ecosystem के, जो conduct करता है, कौन करता करता है, department for promotion of industry and internal trade करता है, इसलिए जो option B था, वो बिलकुल correct था, इसके objective के बारे में जान लेते हैं, देखिए जो ranking है, startup ecosystem के base पे, ये क्या होता है, ये state or union territories के बीच में competition को बढ़ाता है, और साथ में इनको propel करता है, कि ये proactively काम करें, जिससे की startup ecosystem को lift किया जा सके, या नहीं, बढ़ाया जा सके, किसी particular state or union territory में, तो ये सारी information तीज ecosystem के बारे में, चलिए बढ़ते हैं, जो हमारा sixth question है, वो 2.0 version हाल में ही launch किया गया था, हमें ये बताना है, ये किसके दोरा launch किया गया है, तो आई ये options को देख लेते हैं, ministry of environment, forest and climate change के दोरा, ministry of housing and urban affairs के दोरा, ministry of commerce and industry के दोरा, ये ministry of new and renewable energy के दोरा, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो इसका correct option है, वो B है, ministry of housing and urban affairs के दोरा, इस framework को launch किया गया हाल में ही, आई ये जान लेते हैं, इसके बारे में, देखे हाल में ही न, इस assessment को release किया गया, ministry of housing and urban affairs के दोरा, इसलिए ये news में था, देखे ये जो initiative है, ये जो framework है, वो इक तरह का initiative है, इसमें क्या होता है, जो urban planning और development है न, इंडिया का, उसमें क्या होता जाए, cities के लिए, जिससे की, वो combat कर सके climate change को, उसी हिसाब से planning की जाए, उसी हिसाब से investment किया जाए, और उसी हिसाब से actions को भी implement किया जाए, ठीक है, जो climate center for cities है न, जो की under national institute of urban affairs है, वो support करती, ministry of housing and urban affairs को, जो की, जिससे की, मतलब, इस framework को implement किया जा सके, further information को देख लेते हैं, इस framework के बारे में, देखिए, जो framework है न, उसमें 28 indicators है, और इन 28 indicators को segregate किया गया है, पाँच categories में, तो वो categories जो हैं, वो नीचे listed है, energy and green buildings, urban planning, green cover and biodiversity, mobility and air quality, water management and waste management, तो यह सारी इसकी categories है, तो यह सारी information थी, इस framework के बारे में, चले बढ़ते आगे, जो हमारा 7th question है, वो net present value के बारे में है, यह जो term है, कभी-कभी news में देखा जाता है, हमें यह बताना है, जो term है, वो किसी से related है, तो आए options को देख लेते है, climate change की से related है, COVID-19 vaccine के trial से related है, forest diversion से related है, यह framework on resolution of stress assets से related है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यह forest diversion से related है, तो option जो C होता है, वो correct हो जाता है, आए जान लेते हैं इसके बारे में, देखें, जो net present value है न, वो एक तरह, एकतम simple सा concept है, इस concept के इंतरगत क्या होता है, कि जैसे मालीजे कोई forest land area है, ठीक है, अब इस forest land area में मालीजे कोई industry को set up करना है, तो अब्यसी बात है, इस forest को cut down करना पड़ेगा, और इस land पे industry को set up करना होगा, तो जितना area cut down किया गया ह ठीक है, उसका, जो forest loss हुआ है, forest lost हुआ है, forest diversion हुआ है, उसको monetary value में उसका approximation किया जाता है, कि इतना area का forest, अगर हमने cut down किया है, तो उसको अगर monetary value में calculate करेंगे, तो लगभग कितना price हुआ, इतने forest land का, ठीक है, तो इसी, मतलब, इसी जो monetary value होती है न, इसी को हम लोगो net present value क कहते हैं, ठीक है, तो यह थी information net present value के बारे में, अब जान लेते हैं, यह concept आया कहां से, देखिए, जो concept है, net present value का, वो recommend किया गया था, एक committee के दवारा, जिसका नाम था, कंचन गुपता, ठीक है, कंचन गुपता जो थी, वो professor थी, और उनके name पे ही, एक committee form हुई थी, ठीक है तो उन्हें नहीं यह recommendation दिया था, कि net present value को implement किया जा, अगर आप forest diversion को implement करते हैं, तो, इस recommendation को क्या हुआ, regulate किसने किया, Supreme Court ने regulate किया, net present value को implement करके, diverted lands के लिए, further information को देख लेते हैं, देखिए, further information यही बताती है, कि अगर आप मालीचे कोई industrial enterprise setup कर रहे हैं, तो, उस land का, जो अपने, इस industry के बज़े से divert किया है, उसका calculation कैसे किया जाएगा, मतलब, net present value का अंदाजा कैसे लगाया जाएगा, तो, यह अंदाजा लगाया जाएगा, कि, वो जो forest area था, वो कहां पे, located, city के पास था, या city से दूर था, या रूलर एरिया में था, वहां पे, किस type का forest होता था, ठीक है, और यह भी depend करेगा, कि किस type की industry भी setup की जारी थी, तो, इन सारे parameters को consider करके, यह पता किया जाएगा, कि, जो net present value है, उसका monetary value कितनी होगी, ठीक है, तो, यह सारी information थी, net present value के बारे में, चलिए बढ़ते आगे, जो हमारा eighth question है, वो monetary policy के बारे मे यह कहता है कि, एक monetary policy है, जिसके अंतर गत, बहुत सारी currency को print कर दिया जाता है, और उस money को क्या किया जाता है, public में distribute कर दिया जाता है, जिससे कि economy को revive किया जा सके, recession के दोरान, तो, ऐसी monetary policy को कौन से term से, जाना जाता है, helicopter money के नाम से जाना जाता है, jet money के नाम से जाना जाता ह तो बताए कौन सी monetary policy है जिसके अंतरगत ये action लिया जाता है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये helicopter money है तो ये option age होता है वो correct हो जाता है आए जान लेते हैं देखिए जो helicopter money है न वो एक तरह का unconventional monetary policy tool है किसी भी central bank का ठीक है इस tool के अंतरगत किया क्या जाता है देखिए मैं आपको बता देता हूँ एक छोटा सा concept उसको समझ लेते हैं जैकि माली जैसे कोई economy है ठीक है अब किसी economy में क्या है demand एक्दम zero हो गई मतलब recession का दौर चल रहा था लोगों के पास पैसे नहीं है पैसे खतम होगर recession में तो आपकी जो demand क्या होगी वो zero हो जाएगी खतम हो जाएगी जैसे demand खतम होगी वैसे inflation भी zero हो जाएगा और economy भी decline पे चली जाएगी वो भी zero पहुचने लगेगी तो इस case में क्या होता है कि जो central bank होती है किसी भी country की वो क्या करती है helicopter money monetary policy tool का यूज करती है इसमें क्यों होता है जो central bank है बहुत सारी currency को print कर देती है और print करने के बाद वो लोगों की बीच में distribute कर देती है जैसे ही लोग बस पैसा आता है लोगों की spending capacity बढ़ जाती है वो spend करने लगते है जैसे ही वो खर्च करना शुरू करते है economy में demand revive कर जाती है जैसे ही demand revive करती है inflation बढ़ जाता और economy भी revive कर जाती है यह step generally recession के दोर रान लिया जाता है ठीक है further information को देख लेते है further information में यही mention है कि जो term है न वो coin किया गये थे American economist Milton Friedman के दोरा जो कि यह denote करता है कि एक तरह का ऐसा tool है जिसमें कि money को directly sky से drop किया जा रहा है लोगों के पास यह ऐसा ही होता है कि यह से मानने आपने खुब सारा पैसा प्रिंट करके लुटा दिया हो तो मतलब आप यहाँ पर कैसे लुटा रहे हो helicopter के थूँ तो यह मतलब एक term था इसको coin करने के लिए उन्होंने इसको एसे denote कर दिया था और इसलिए इसका नाम पढ़ गया helicopter money तो यह सारी information थी helicopter money के बारे में चले बढ़ते आगे जो हमारा 9 question वो Asian Development Bank के बारे में है तो आए statements को ध्यान से देख लेते हैं पहला statement कहता है कि Asian Development Bank का यह aim ही है कि social and economic development को promote किया जाए Asia में हमारा जो दूसरा statement अब वो यह कहता है कि जो Asian Development Bank है वो official observer है United Nations का तो पताए यह कौन को सा statement correct है तो मैं आपको बता जाना चाहता हूँ दोनों के दोनों statement बिलकुर correct है तो option C correct हो जाता है आईए जान लेते हैं इसके बारे में देखे जो Asian Development Bank है न वो एक तरह का Business Development Bank है जो की establish किया गया तो 19 December 1906 को यानि 19 December 1966 को ठेक है इसका जो aim है वो है social और economic development को promote करना Asia में तो इसलिए जो पहला statement था बिलकुल correct था further information किया है कि जो Asian Development Bank है वो committed है क्या चीफ करने के लिए prosperous, inclusiveness, resilient or sustainable Asian Pacific को जिससे की eradicate किया जा सके poverty को further information किया है कि ADP का जो headquarter है वो Manila में है और ADP जो है वो official observer भी है UN का तो इसलिए जो दूसरा statement था वो बिलकुल correct था हाल में इन यह आपको पता ही होगा कि जो election commissioner था अशोक लवाशा उनको vice president बना दिया गया है ADP का तो यह सारा information थी ADP के बारे में चले बढ़ते आगे जो हमारा 10th question वो index of industrial production के बारे में है तो आईए statements को ध्यान से देख लेते हैं पहला statement यह कहता है कि यह जो index है वो publish किया जाता है NSO के दोवारा साल आना जो मारा दूसरा statement है वो यह कहता है कि जो base year है IIP का वो है 2011 और 12 तो बताए कौन कौन से statement correct है तो मैं आपको पताने जाता हूँ जो पहला statement है वो incorrect है लेकिन दूसरा बिलकुल correct है तो option B correct हो जाता है आए जान लेते हैं इसके बारे में देखें जो index है वो एक तरह के indicator है जो की measure करता है industrial products के production के volume में changes को ठीक है further information को देखें तो यह जो index है वो compile और publish किया जाता है monthly मतलब हर month इसको publish किया जाता है ना कि yearly इसलिए जो पहला statement था वो incorrect था कौन इसको publish करता है and इसको publish करता है under ministry of statistics and program implementation देखें वही है कि जो IIP है न वो इतरह का composite indicator है जो की measure करता है growth rate को industry में और यह classify किया गया है कुछ group के अंडर गत जो कौन कौन से group हैं broad sectors में जैसे की mining, manufacturing और electricity ठेक है और इसका जो base year है वो है 2011 और 12 इसलिए जो दूसरा statement था वो correct था तो यह सारी information था IIP के बारे में चले बढ़ते आगे okay we have reached to the end thanks a lot for your support if you found it knowledgeful please hit the like button subscribe to our channel and share this video if you want to access our free study material you can join our telegram group the link will be provided in the description box and thank you for watching the video have a good day knownst Time Talk मोण तेर वृस्तֹ you